हेलो एवरीवन, सो इस पार्ट की शुरुआत के साथ हमें दिखाया जाता है कि हेनरी को जिस जगह पे जाना होता है, जियोन उसे ट्रेन से लेके वहाँ पे पहुँच जाती है। फिर हेनरी यहाँ पे उन्हें एक स्ट्रीट शॉप पे लेके जाता है और एक डिश की फ़ोटो निकाल के देखता है, जिसके बाद जियोन उसे वो डिश टेस्ट करने के लिए कहती है। पर जैसे ही हेनरी उसे टेस्ट करता है तो वो काफ़ी ज़्यादा स्पाइसी होती है, जिसपे से वो चिल्लाने लगता है। फिर कुछ देर बाद वो सेकंड स्पॉट पे पहुँचता है, जहाँ पे वो एक ट्रेन की फ़ोटो निकाल के देखता है। और यहाँ पे उसे याद आता है कि इसी प्लेटफॉर्म पे एक लड़का आके उससे टकरा गया था और वो लड़का हेनरी को सॉरी कह के वहाँ से चला जाता है। ये याद करके हेनरी काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाता है। फिर आगे देखा जाता है कि सियोनू अपनी फ्रेंड से मिलने के लिए उसी जगह पे जाती है जहाँ पे वो पहले मॉडलिंग किया करती थी। और यहाँ उसकी फ्रेंड उसे देख के खुश तो होती है और साथ ही उसे बताती है कि उसे यहाँ पे नहीं आना चाहिए था, क्योंकि वीआईपी के साथ उस इंसिडेंट के बाद उसे यहाँ से ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है। तो सियोनू उसे बताती है कि वो यहाँ पे सिर्फ़ उससे मिलने के लिए आई है और उसे इस बारे में पहले से ही पता है। फिर तब भी वहाँ पे वही लेडी आ जाती है जिससे उसका झगड़ा हुआ था और वो यहाँ पे सियोनू की इंसल्ट करने लगती है। पर सियोनो उसे मिडिल फिंगर दिखाकर वहाँ से चली जाती है। वहीं दूसरी ओर हेनरी जियोन और वुमेन से कहता है कि तुम लोगों को साथ में मेरे लिए एक जगह पे खाना खाने के लिए जाना होगा और तुम लोगों का काम सिर्फ़ इतना ही होगा कि वहाँ पे जाके तुम लोग एंजॉय करो, खूब सारा खाना खाओ और उस सारे खाने की फ़ोटो मुझे सेंड करो, क्योंकि मैं अभी डाइट पर हूँ। और ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। तो यहाँ पे जियोन को समझ में नहीं आता कि आखिर वो ये सारे काम उनसे क्यों करा रहा है। तो वुमेन उसे बताता है कि वो अपनी आँखों से देख के चीज़ों को एंजॉय करता है और उसे किसी नई चीज़ को टेस्ट करना पसंद नहीं है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि वो दोनों साथ में वहाँ पे जाते हैं और खूब सारा खाना ऑर्डर करके उसकी पिक हेनरी को सेंड करते हैं और हेनरी भी वो photos देख के बहुत खुश होता है। फिर सारा काम खत्म होने के बाद वो लोग साथ में बैठे होते हैं, जहाँ पे वुमेन जियोन से पूछता है कि क्या तुम अभी भी उस बंदे से मिल रही हो? तो जियोन उससे कहती है कि कौन जिन? और वुमेन से कहती है कि भला तुम उसके बारे में जानने के लिए इतने इंटरेस्टेड क्यों हो? तो वुमेन उससे कहता है कि बस ऐसे ही फ्रेंड के तौर पे। तो जियोन उसे बताती है कि पहले मैंने उसे बहुत ज़्यादा गलत समझा था, क्योंकि वो तो काफ़ी अच्छा बंदा है और सिर्फ़ मुझे अच्छी तरीके से जानना चाहता है और मुझे लग रहा था कि वो मुझे अपने हिसाब से चेंज करना चाहता है। और फिर यहाँ पे वो वुमेन से पूछती है कि क्यों, क्या तुम्हें चिंता हो रही है कि कहीं मैं जिनको दोबारा से डेट ना करने लगूं? तो वुमेन कहता है कि नहीं, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रहा था। फिर इसके बाद वो लोग बातें कर रहे होते हैं और बाहर खड़े होते हैं। तभी वहाँ पे जिन भी आ जाता है और वो यहाँ पे जियोन से आके मिलता है और वो उसे अपने साथ वॉक पे चलने के लिए कहता है, जिसपे जियोन वुमेन को अकेले वापस जाने के लिए कहती है। पर वुमेन जो कि ये सुन के काफ़ी खुश नहीं होता है, वो उससे डायरेक्टली मना कर देता है और जियोन से कहता है कि वो उसका वेट करेगा क्योंकि यहाँ से उसका घर काफ़ी दूर है, जिसपे जिन उससे कहता है कि वो उसे सेफली घर तक छोड़ देगा, जिसके बाद वुमेन उसे वहाँ से जाने देता है। पर तभी वुमेन जियोन को पीछे से आवाज़ देता है और उसे अपना हैंकरचीफ निकाल के देता है और उसे जल्दी घर जाने के लिए कहता है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि ये दोनों साथ में वॉक कर रहे होते हैं, जहाँ पे जिन जियोन से कहता है कि नई शुरुआत करने से पहले मुझे तुमसे माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि मैंने तुम्हारे साथ इसलिए ब्रेकअप किया था क्योंकि मैं जानना चाहता था कि तुम मुझे किसी फ़ायदे से डेट कर रही हो या सचमुच में तुम मुझे पसंद करती हो। तो जियोन यहाँ पे कहती है कि तो फिर तुम्हें ये बात पता चली?
जिसपे जिन कहता है कि हाँ मुझे ये तो पता चल गया कि किसी भी फ़ायदे से तुम मुझे डेट नहीं कर रही हो। तो जियोन कहती है कि पर तुम्हें ये श्योर नहीं है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ या नहीं। तो जिन उससे कहता है कि मैं तुम्हें दोबारा से डेट करना चाहता हूँ ताकि मैं ये भी जान सकूँ। तो जियोन उसे कहती है कि सब कुछ सच बताने के लिए थैंक यू. और वहीं नेक्स्ट सीन में हमें वुमेन को दिखाया जाता है जो कि ड्रिंक कर रहा होता है और जियोन के बारे में ही सोच रहा होता है, क्योंकि उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है कि वो जिनके साथ टाइम स्पेंड करे। वहीं दूसरी ओर हमें जियोन को दिखाया जाता है जो कि घर आके सोच रही होती है कि आखिर उसे अब क्या करना चाहिए। फिर इसके बाद हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जोसेफ अपने बैग के लिए मॉडल सेलेक्ट कर रहा होता है, पर उसे कोई भी मॉडल पसंद नहीं आ रही होती है। तभी वहाँ पे डोयोंग आ जाता है और उसे देखकर जोसेफ शर्मा जाता है, जहाँ पे डोयोंग उसे कहता है कि आप ही ने मुझे यहाँ पे डीएम करके बुलाया है क्योंकि आप किसी मॉडल को ढूंढ रहे हैं। जिसके बाद जोसेफ उसे वॉक करने के लिए कहता है और उसे देख के इम्प्रेस होता है। फिर वहीं दूसरी ओर हमें जियोन और वुमेन को दिखाया जाता है जो कि हेनरी को लेके दूसरी जगह पे आते हैं और यहाँ पे जियोन वुमेन से पूछती है कि भला हेनरी इन फोटो वाली जगहों को ढूंढने के लिए इतना बेसब्र क्यों है, क्या इसकी माँ खो गई थी बचपन में और ये यहाँ पे उन्हें ढूंढने के लिए आया है? जिसपे वुमेन कहता है कि नहीं, उसे देख के ऐसा तो नहीं लगता है, बल्कि ऐसा लगता है कि वो किसी स्पेशल को यहाँ पे ढूंढने के लिए आया है। फिर इसके बाद वो एक स्टेशन पे जाता है जो कि बहुत साल पहले बंद हो चुका था और उस जगह को देख के उसे फिर से एक लड़के की याद आती है और हेनरी बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है और अपना चश्मा लगा लेता है। जियोन उसे वो चश्मा उतारने के लिए कहती है वरना लोग उसे पहचान जाएंगे, जिसमें हेनरी चिल्ला के कहता है कि आखिर वो खुद के जैसा क्यों नहीं दिख सकता, क्या वो गलत है? तभी आसपास के लोग उसकी आवाज सुन के उसके पास आ जाते हैं और उसे पहचान कर तुरंत ही फोटो क्लिक करना शुरू कर देते हैं। जिसके बाद जियोन उन्हें रोकने की कोशिश करती है पर भीड़ बढ़ती जाती है और वो लोग हेनरी को घेर लेते हैं और हेनरी यहाँ पे जोर जोर से चिल्लाने लगता है। फिर कुछ देर बाद दिखाया जाता है कि वो जोर जोर से रो रहा होता है और यहाँ पे जियोन उसे शांत कराने की कोशिश करती है और उसे कहती है कि मैंने सभी से बात कर ली है, कोई भी सोशल मीडिया पे फोटो अपलोड नहीं करेगा, पर वो उसकी एक भी बात नहीं सुन रहा होता है। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि जियोन ये सारी बातें मिसो को आके बताती है और उनसे कहती है कि मुझे नहीं लगता वो यहाँ पे कोई सूट खरीदने के लिए आया है, बल्कि मुझे लग रहा है कि वो यहाँ पे किसी को ढूंढने के लिए आया है और वो कल ही पेरिस जाने वाला है, इसलिए मैं उसकी मदद करना चाहती हूँ। तो यहाँ पे मिसो उसे एक पुरानी मैगजीन दिखाती है और उसे बताती है कि वो ना ही यहाँ पे अपनी माँ को ढूंढने आया है और ना ही कोई सूट सिलवाने के लिए, वो यहाँ पे किसी और को ही ढूंढने आया है। फिर नेक्स्ट डे हमें दिखाया जाता है कि जियोन वुमेन के साथ एक सूट शॉप में जाती है जहाँ पे वो उस आदमी से मिलती है जिसे हेनरी इतने समय से ढूंढ रहा होता है और क्योंकि वो यहाँ का ओनर होता है तो जियोन उनसे झूठ बोल देती है कि उसे वुमेन के लिए एक सूट सिलवाना है। जिसके बाद वो वुमेन का मेजर ले रहे होते हैं और यहाँ पे जियोन बातों ही बातों में उसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करती है और यहाँ पे उसे समझ में आता है कि हेनरी उस बंदे को पसंद करता था और वो बंदा उसे बताता है कि वो जल्द ही इस शॉप को क्लोज करने वाला है और वो लोग उसके लास्ट कस्टमर है। ये सुन के जियोन को काफी बुरा लगता है। फिर नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि जियोन हेनरी के पास जाती है और उसे वो पुरानी मैगजीन और उस शॉप का कार्ड देकर कहती है कि आपको अपनी फ्लाइट चेंज करा लेनी चाहिए, जिस पे हेनरी उसे कहता है कि नहीं, वो यहाँ पे सिर्फ घूमने के लिए आया था और इतना ही उसके लिए काफी है और अब यहाँ से वो जाएगा। हालांकि वो उस कार्ड और मैगजीन को देख के खुश होता है और इसी के साथ वो जियोन को अपना लेटर देके कहता है कि वो अपनी फ्लाइट रीशेड्यूल नहीं करेगा। इसके बाद जियोन वो लेटर पढ़ती है जो कि उस आदमी ने हेनरी के लिए लिखा था और वो उसमें कहता है कि हमें हमारा किया हुआ प्रॉमिस तोड़ना होगा और उनके रास्ते आज से अलग अलग हैं।
ये लेटर उसने उसे काफ़ी समय पहले लिखा था। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि हेनरी उस शॉप के बाहर खड़ा होता है और फिर फाइनली वो उस आदमी से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पे वो उसे खुद के लिए एक सूट बनाने कहता है और उसे अपना एक कार्ड देता है और उसे इस एड्रेस पे उसका सूट छोड़ने के लिए कहता है, जहाँ पे वो आदमी हेनरी से कहता है कि आपको फाइनल फिटिंग कराने के लिए एक और बार मुझसे मिलने आना होगा। और यहाँ पे वो दोनों ही एक दूसरे को देख के काफी इमोशनल होते हैं। फिर नेक्स्ट सीन में हमें जोसेफ को दिखाया जाता है जो कि अपने पॉपअप शॉप के लिए तैयारी कर रहा होता है और काफी सारे मॉडल्स उसके साथ होते हैं। तभी यहाँ पे जिनके साथ हेनरी आता है और उसे वहाँ पे देखकर जियोन काफी शॉक्ड होती है। तभी सियोने उसके पास आती है और कहती है कि तुमने तो बताया था कि इसे पिंक कलर से डर लगता है, तो आज भला हेनरी पूरे पिंक कलर में क्यों है? जिसपे जियोन उससे कहती है कि शायद उसका डर निकल चुका होगा। उसे जोसेफ यहाँ पे देख के बहुत खुश हो जाता है। फिर हेनरी उसके साथ अंदर जाता है और उसके लिए पर्स लेके वॉक करता है और उसे सबसे इंट्रोड्यूस करता है। जोसेफ और जियोन ये सब देख के काफी खुश होते हैं। वहीं दूसरी ओर मिस नामी वुमेन की सारी फोटो सेलेक्ट कर लेती है और वुमेन भी इस बात से बहुत खुश होता है। वहीं दूसरी ओर हमें जियोन और जिन को दिखाया जाता है, जहाँ पे जिन उसे ऑफिशियली डेट करने के लिए पूछता है और उसकी तरफ हाथ आगे बढ़ाता है, पर जियोन यहाँ पे सोचने लगती है कि अब उसे क्या करना चाहिए। वहीं दूसरी ओर हमें वुमेन को दिखाया जाता है जो कि सूट पहन के रेडी होता है और आज वो वही टाई पहना होता है जो कि उसने जियोन और उसकी फर्स्ट डेटिंग एनिवर्सरी पे पहनी थी। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि जियोन सियोनो के साथ पॉपअप शो वाली प्लेस पे जाती है। तभी सियोनो जियोन से कहती है कि मैं अभी अपने डैड को कॉल करके आती हूँ और ये कहकर वहाँ से चली जाती है। तभी वुमेन वहाँ पे आता है और जियोन उसे इतना तैयार देखकर हंसती है और कहती है कि क्या तुम किसी की वेडिंग पे जा रहे हो, जिसपे वुमेन उससे कहता है कि क्यों, क्या तुम फिर से मेरे प्यार में पड़ जाओगे क्योंकि मैं काफी ज्यादा हैंडसम दिख रहा हूँ। जिसपे जियोन उससे कहती है कि तुम्हें किसी ने बताया नहीं कि तुम बिल्कुल भी हैंडसम नहीं दिखते। फिर तभी वुमेन उसके पास आके कहता है कि मैं दोबारा से तुम्हारा फ्रेंड नहीं बनना चाहता हूँ और उससे कहता है कि क्या तुम सच में नहीं जानती हो कि तुम कभी भी मेरे लिए सिर्फ फ्रेंड नहीं थी और हमेशा से मेरे अंदर तुम्हारे लिए फीलिंग्स रही हैं और मैंने कभी भी तुम्हारे बारे में सोचना बंद नहीं किया था, और उसे खुद के साथ एक नई शुरुआत करने के लिए कहता है। ये सुन के जियोन की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो पीछे पलट के रोने लगती है। तभी जियोन को याद आता है कि आज ही उसने जिनका हाथ पकड़ के उसे दूसरा मौका दिया है और उसके साथ पैचअप कर लिया है और अब ये सब कुछ हो रहा है। जिसके बाद वुमेन जियोन को बुलाता है तो जियोन पलट कर उसे कहती है कि तुम्हें क्या लगता है कि ये कोई मजाक चल रहा है, और उसे कहती है कि तुम्हें क्या लगा कि तुम जैसे ही ये सब कुछ मुझसे पूछोगे तो मैं हाँ कर दूंगी, और उसे कहती है कि हमें दोबारा से स्ट्रेंजर्स ही बन जाना चाहिए, और ये कहकर वुमेन को अकेला छोड़कर वहां से चली जाती है। नेक्स्ट डे हमें दिखाया जाता है कि हेनरी और मिस नाम ही साथ में बैठे बातें कर रहे होते हैं। ये सब कुछ इंस्टाग्राम पे लाइव चल रहा होता है और यहाँ पे सभी लोग हेनरी को काफी सपोर्ट करते हैं। वहीं दूसरी ओर दिखाया जाता है कि ऑड्री को एक न्यू कंपनी का काम मिलता है, पर उनका बजट काफी कम होता है और उन्हें ज्यादा से ज्यादा रिजल्ट चाहिए होता है। तो जियोन से कहती है कि अगर मिनिमम बजट है तो इन्फ्लुएंसर के साथ ही शूट हो सकता है और उन्हें अपना बजट बढ़ाने के लिए कहती है। तो मिस पार्क यहाँ पे कहती है कि इन्फ्लुएंसर में से जेडी कैसी रहेगी। इस पर मिस ओ उसे बताती है कि जेडी सिर्फ लग्जरी ब्रांड के साथ शूट करती है।
तो मिस पार्क कहती है कि हमें जेडी ही चाहिए, वरना भला हम बाकी ब्रांड्स को छोड़ के आपके पास क्यों आते, और अगर आप जेडी को लाएंगे तो हम अपना बजट भी बढ़ा देंगे। फिर कुछ देर बाद हमें दिखाया जाता है कि जियोन मिस हो से कहती है कि हम ये कम बजट में भी कर लेंगे। फिर नेक्स्ट सीन में हमें वुमेन को दिखाया जाता है जो कि जियोन के रिजेक्शन से काफी अफेक्टेड होता है और अपना सारा गुस्सा गेम पे निकाल रहा होता है और यहाँ पे सियोनियो भी उसके साथ होती है। तभी यहाँ पे उसे एक फ्लैशबैक याद आता है जहाँ पे जियोन ने उससे ब्रेकअप कर लिया था और वुमेन सियोनो के सामने ऐसे रिएक्ट कर रहा था जैसे कि उसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है और वो एकदम ठीक है। और सियोनो उसका बिहेवियर देखकर उससे पूछती है कि क्या तुम जियोनो को भूलने के लिए और उससे दूर भागने के लिए कोरिया छोड़ के जा रहे हो, जिसपे वुमेन उसका ये क्वेश्चन इग्नोर कर देता है। इसके बाद हमें एयरपोर्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वुमेन की फ्लाइट आने ही वाली होती है, पर वुमेन यहाँ पे काफी डिप्रेस्ड बैठा होता है और वो बुरी तरीके से रो रहा होता है। और शियोनो यहाँ पे उसका ये वर्जन देख के काफी शॉक्ड होती है और समझ जाती है कि वो जियोन के साथ ब्रेकअप नहीं चाहता था, पर फिर भी जियोन ने उसके साथ ब्रेकअप ले लिया। बैक टू प्रेजेंट हमें सियोनो को दिखाया जाता है जो कि ये सब कुछ याद कर रही होती है और वुमेन के पास मिलने के लिए जाती है, ये देखने के लिए कि क्या वो अभी भी उसी तरीके से रो रहा है या अब थोड़ा मेच्योर हो गया है। जिसपे वुमेन भी उसे देख के कहता है कि तुम्हें क्या लगा जियोन ने मुझे डंप कर दिया तो मैं यहाँ पे बैठ के रो रहा हूँ, और ऐसा समझाता है कि अब कुछ भी हो जाए वो पीछे नहीं हटने वाला है, क्योंकि अब वो जानता है कि जियोन उसकी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है और वो उसे इतनी आसानी से नहीं जाने देगा। यह सुनकर सियोन हो उसके लिए खुश होती है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें जियोन को दिखाया जाता है जो कि जिन से आके मिलती है और वो उसे अपने साथ शॉपिंग करने के लिए लेके जाता है, जहाँ पे जियोन जिन के लिए एक सूट पसंद कर रही होती है। तभी जिन यहाँ पे उससे कहता है कि मुझे तुम्हें एक चीज देनी है। फिर तभी वहाँ पे एक लड़की हील्स लेके आती है जो कि जियोन को बहुत पसंद आती है और वो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होती है। यहाँ पे जिन उससे कहता है कि मुझे पता है तुम्हारी ये सैंडल्स फेवरेट है और तुम इन्हें काफी दिनों से चाहती थी, तो मेरी तरफ से ये तुम्हारे लिए गिफ्ट है। इस सब के बाद हमें दिखाया जाता है कि जियोन वापस घर आ रही होती है और सिर्फ वुमेन के बारे में ही सोच रही होती है और वहीं दूसरी ओर वुमेन भी घर जाते वक्त जियोन के बारे में सोच रहा होता है और यहाँ पे ये दोनों ही एक दूसरे को कॉल करने के बारे में सोचते हैं पर फिर एक दूसरे को कॉल नहीं करते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे एंड होता है। तो see you guys in the next part.